ही ज़्यादा चै चै कर रहा है। Everyone welcome to my channel. और आज मैं आपको बहुत दिनों बाद अपनी सारी छोटी छोटी Tetra Fish के बारे में बताने वाला हूँ। देख सकते हैं बहुत दिन से ये टैंक के बारे में अपडेट नहीं आ रही थी और क्योंकि मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी रहता हूँ और मुझे टाइम ही नहीं मिलता ये सब वीडियो बनाने का बिल्कुल भी ज़्यादा। तो देख सकते हैं आपको इसमें एक चेंजेस दिख रही होगी, वो तो आपको साफ साफ दिख रही होगी। अगर मेरे आप चैनल पे पुराने हैं तो आपको ज़रूर पता चल जाएगा कि एक बीच में एक स्टैचू था जो कि मैंने रख दिया था, बुद्धा स्टैचू। तो काफ़ी लोग मुझे कह रहे थे कि आप भगवान के स्टैचू को ऐसे नहीं डाल सकते पानी के अंदर, जहाँ मछलियाँ पूप करती है आप उसे खाना दे रहे हैं, तो वो बहुत ज़्यादा गलत बात थी। और ये मुझे भी फील हुआ ऐसा कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो मैंने सोचा कि उसे हटा दिया जाए क्योंकि किसी भी भगवान को हम ठेस नहीं पहुँचा सकते या उनके भक्त को ठेस बिल्कुल नहीं पहुँचा सकते, इसलिए मैंने उसे बिल्कुल निकाल दिया, देख सकते हैं। और मैंने सिर्फ और सिर्फ एक jelly fish रखी है जो आपके सामने है, देख सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल सा टैंक है और वो स्टैचू था तो और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा था, लेकिन हम उसे नहीं रखने वाले वापस, क्योंकि देख सकते हैं वो भगवान थे और भगवान को ऐसे नहीं रखना चाहिए, किसी भी टैंक के अंदर बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। अरे यार ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, बहुत ही ज़्यादा। मैं इसे पहले बंद कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ और आपको मैं छोटी छोटी मछलियाँ भी दिखाने वाला हूँ, इसके जो बच्चे हुए थे वो भी दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहे। तो पहले मैं इसको बंद कर लेता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है और सुंदर तो ये दिखता ही है हमेशा से, देख सकते हैं। ये है हमारा प्यारा सा सुंदर सा टैंक और ये भी हमारा है। तो इसे पहले हम बंद कर देते हैं, बहुत ही ज़्यादा चै चै कर रहा है, रुक जाइए। सिंपल ऐसे ही बंद करता हूँ मैं हमेशा। खाना नहीं दूंगा भाई तुम लोगों को मैं अभी। हाँ तो हम कह रहे थे यहाँ पे, तो ये देखिए टैंक में अभी तक किसी की भी डेथ नहीं हुई है, सब अच्छे चल रहे हैं। लास्ट टाइम मुझे याद भी नहीं है मैंने कितने सारे लाए थे इसमें। तो देख सकते हैं एक की भी डेथ नहीं हुई है, बिल्कुल भी नहीं डेथ नहीं हुई है। और खुशी की बात तो है उन्होंने बेबी भी दिया था, आपको पता है, अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं तो ज़रूर आपको पता होगा। तो देख सकते हैं। तो आज मैं सोच रहा था कि वो जो बच्चे हैं इसमें मैं उसे डाल दूं, और मुझे डर भी लग रहा था क्योंकि ये इतने ज़्यादा ख़तरनाक हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव है, देख सकते हैं। मैं हाथ भी ला रहा हूँ इनके पास तो ये कितने ज़्यादा पास आ जाते हैं। देखिए ये देखिए मेरा उंगली है और यहाँ पे ये बिल्कुल भी नहीं डरते। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं जब भी इसमें बच्चा डालूँगा तो वो इसे खा ना जाए या फिर उसे सीधा निकल जाए, तो इसलिए मुझे काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था। तो मैं इसलिए आप लोग से पूछना चाहता था कि आप लोग मुझे बताएं कि वो छोटे छोटे मछलियों को मैं इसमें डालूं या नहीं डालूं। मैं आपको अभी ऊपर जाके दिखाने वाला हूँ। काफ़ी ज़्यादा मेहनत का काम होता है ऊपर जाना, क्योंकि बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं और हम थोड़े ऐसे आलसी तो नहीं हैं, लेकिन फिर भी थक जाते हैं हम ऊपर जाते जाते, क्योंकि हमें बहुत सारा काम रहता है हमारे पास। तो देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सिंपल टैंक है और खाली खाली तो लग रहा है ये। तो आप लोग के पास कोई डेकोरेशन आइटम्स के लिंक हैं या अमेज़ोन पे मिलते हैं या फिर कुछ इस टैंक में अच्छा लग जाए वो आप मुझे बताएं। स्टैचू वगैरह नहीं, स्टैचू हमने निकाल के रख लिया, आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे निकाल लिया था और इनको मैंने डाल दिया था। तो काफ़ी लोग कह रहे थे कि आप लोग ऐसा नहीं कर सकते, ये सब वो सब। तो मैंने सोचा कि इसे निकाल दिया जाए और इसे हम अब सुरक्षित जगह में रखेंगे। हमारे पास है सुरक्षित जगह वहाँ पे, जहाँ पे ये पहले थे वहाँ पे रखने वाले हैं। तो ये देखिए, तो इसे अब कुछ नहीं करने वाले, इसे अच्छे तरीके से साफ़ करके हम वहीं रख देंगे वापस। तो आप लोग मुझे बताना इसमें कोई अच्छा लगेगा तो। टू फीट का टैंक है मेरा, वन फीट विड्थ है इसकी और वन फीट हाइट है। तो ये कुछ टैंक है ऐसा, ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है अगर हम एक साथ दोनों को देखेंगे ना। ये देखिए, और देख सकते हैं मैंने अभी तक हीटर लगाया नहीं है इसमें, इतने ठंडी आ चुकी है फिर भी मैंने हीटर नहीं लगाया। देख सकते हैं कितना ज़्यादा फिर भी बेहतरीन चल रहा है हमारा टैंक। सिर्फ एक एयर स्टोन लगा हुआ है जो कि वो पीछे लगा हुआ है, देख सकते हैं, आपको दिखाता हूँ पास से। ये देखिए, वहीं पे मैंने jelly fish रख दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं हो रही है, ना मैंने इसमें लगाया है ना इसमें लगाया है, फिर भी सब के सब बेहतरीन चल रहे हैं। क्योंकि सब वाटर टेम्परेचर का अगर आप ध्यान रखेंगे अच्छी तरीके से, वाटर पैरामीटर्स का, और हमारा सराउंडिंग इतना ज़्यादा ठंडा है नहीं, इस वजह से मुझे इतनी ज़रूरत नहीं पड़ रही है इसकी। लेकिन जब भी ज़रूरत पड़ेगी, जब हमारी मछलियाँ सुस्त हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा नीचे जाना लग जाएंगी, तब मैं ज़रूर हीटर लगाने वाला हूँ। हम ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे कि हमारी मछली सिर्फ जी रही है, सर्वाइवल के लिए नहीं हम जीते, हमारी मछली खुश रहे, इस वजह से हम इसे रखें सिर्फ और सिर्फ। तो चलिए मैं आपको ऊपर लेके चलता हूँ हमारी छोटी छोटी मछलियाँ दिखाने, उसके बाद आप मुझे बताना कि मैं इसमें डालूँ या ना डालूँ, जो भी हो सब बताना। तो चलिए चलते हैं। काफ़ी ऊपर आ चुका हूँ मैं, हमारा सीढ़ी इतना ज़्यादा ऊपर है मैं क्या बताऊँ। तो चलिए आपको मैं दिखाता हूँ उनके बच्चे, और आप लोग मुझे बताना कि इसे हम डाल सकते हैं कि नहीं हमारे बड़े वाले मेन टैंक में। आपको देख सकते हैं, ये देखिए काफ़ी तो बहुत ज़्यादा बड़े हो चुके हैं, देख सकते हैं। ये देखिए इतने भी छोटे नहीं हैं कि इसे कोई खा जाए, लेकिन ज़ेबरा फिश बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होती है, तो इसलिए मैं काफ़ी सोच समझ के डालूंगा अब, क्योंकि मैं ये नहीं चाहता कि कोई मछली मैं डालूँ और वो सीधा जाते हुए मर जाए या उसे कोई खा ले, तो ऐसा मैं बिल्कुल नहीं चाहता। इसलिए मैं आप लोग से पूछना चाहता हूँ कि आप लोग बताएं कि ये सारी मछलियों को मैं डाल सकता हूँ या नहीं डाल सकता हूँ। मैं अपने मेन टैंक में जो हमारे बड़े ज़ेबरा फिश है, चाहे हमारी विडो फिश है, वो उसको डाल सकते हैं कि नहीं। तो देखिए आप अच्छी तरीके से, ये देखिए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि मैं इसमें डालूँ या ना डालूँ। और नीचे में अगर कोई भी चेंजेस करनी होंगे, क्योंकि मैंने देख सकते हैं वो खाली खाली लग रहा है वो टैंक, तो उसके लिए कोई डेकोरेशन आइटम का लिंक आप मुझे दे सकते हैं कमेंट में, तो वो आप मुझे ज़रूर दें, क्योंकि मुझे खाली खाली टैंक बिल्कुल पसंद नहीं है। देख सकते हैं हमने कितना सारा एक्वास्केप किया अच्छा अच्छा, लेकिन हमारा वो वाला टैंक थोड़ा खाली खाली लग रहा है, तो उसके लिए भी आप मुझे कुछ बता सकते हैं। और इसके लिए तो मुझे ज़रूर बताएं कि ये मैं डालूँ या ना डालूँ। एक बार मैं आपको अच्छे से दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये है मछलियाँ छोटे छोटे, कम से कम दस तो हैं ही ये, कुछ छोटे भी हैं, एकदम ही छोटे हैं, देख सकते हैं। आपको दिखाता हूँ अगर मुझे दिख गई तो। ये देखिए देखिए देखिए, अब ये गायब हो गई, आते साथ ही गायब हो गई। ये देखिए, ये टैंक तो बहुत सही चल रहा है, मैं इन्हें फीडिंग दे रहा हूँ, बहुत अच्छी तरीके से ग्रो भी कर रही थी। ये देखिए कितनी सबसे बड़ी वाली ये है, आपको दिख रही है, और पीछे भी देख सकते हैं, ये देखिए। तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।